India is Indira and Indira is India.
सरकार वो चुनिए जो आपके लिए कड़े निर्णय ले सके, जिसमें दम हो।
कंगना रनौत की फिल्म के रिलीज को लेकर हाल ही में जो बवाल मचा है, उसने इसे एक विवादास्पद स्थिति में डाल दिया है। फिल्म में कंगना ने प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की भूमिका निभाई है और यह फिल्म 25 जून 1975 से 21 मार्च 1977 तक के आपातकाल की कहानी पर आधारित है। फिल्म में कंगना के अलावा अनुपम खेर, श्रेयस तलपड़े जैसे सितारे भी नजर आ रहे हैं। फिल्म का ट्रेलर बहुत पहले ही लॉन्च कर दिया गया था। फिल्म में इतिहास के पन्नों को खोलने की कोशिश की गई है। सिख संगठनों द्वारा इस फिल्म को लेकर सख्त आपत्ति जताई जा रही है। इसमें आरोप लगाया गया है कि फिल्म ने सिख समुदाय की भावनाओं को आहत किया है और उनके इतिहास को गलत तरीके से प्रस्तुत किया है। शिरोमणि अकाली दल और अन्य सिख संगठनों ने फिल्म पर बैन लगाने की भी मांग की है। फिल्म की निर्माता कंपनी जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेस ने बॉम्बे हाई कोर्ट में याचिका दायर की है, जिसमें फिल्म के सेंसर सर्टिफिकेट की मांग की गई है। याचिका में दावा किया गया है कि सेंसर बोर्ड यानी central board of film certification ने बिना किसी उचित कारण के प्रमाणीकरण को रोका है और इसके लिए अवैध और मनमाने तरीके अपनाए हैं। कोर्ट ने इस याचिका को तत्काल सुनवाई के लिए स्वीकार किया और 4 सितंबर को यानी कि आज इस मामले में जस्टिस बीपी कोलाबावला और फिरदोस पुनीवाला की खंडपीठ में सुनवाई हुई। इस पूरे विवाद के चलते फिल्म की रिलीज डेट को टाल दिया गया है और बॉम्बे हाई कोर्ट ने कहा वह सीबीएफसी को प्रमाण पत्र जारी करने का निर्देश देने में असमर्थ है क्योंकि यह एमपी हाई कोर्ट के आदेश का खंडन होगा। आपको बता दें कि एमपी में इस फिल्म के खिलाफ मामला दायर किया गया था। कोर्ट ने यह भी कहा कि वो इतनी जल्दी इस मामले में आदेश पारित नहीं कर सकता है। 18 सितंबर तक इस मामले में निर्णय लिया जाएगा और 19 सितंबर को इस मामले में अगली सुनवाई होगी। हालांकि बॉम्बे हाई कोर्ट ने फिल्म मेकर्स को आश्वासन दिया है कि हम आपके साथ हैं। कोर्ट ने बहुत सारे मामलों पर सीबीएफसी को भी फटकार लगाई है और सिख समुदाय को भी ये कहा कि आप सिर्फ ट्रेलर देखकर नतीजे पर नहीं पहुंच सकते। ऐसे में अब कंगना की फिल्म इमरजेंसी 6 सितंबर को रिलीज नहीं हो पाएगी। इसके साथ ही दर्शकों में फिल्म को लेकर दिलचस्पी बढ़ती जा रही है। फिल्म के रिलीज और इसके सर्टिफिकेशन पर चल रही कानूनी प्रक्रिया के चलते दर्शकों के लिए यह देखना दिलचस्प हो गया है कि इस विवाद का अंत किस दिशा में होता है। और ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा StreetBuzz के साथ। मैं आरुषि राय, नमस्कार।